ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी मेंस विश्व कप 2023 जीत लिया है। अहमदाबाद स्थित नरेंद्र मोदी स्टेडियम में यह मैच खेला गया, जहां भारत को 6 विकेट से हार मिली। मैच देखने कई वीआईपी गेस्ट आए। सबसे ज्यादा चर्चा में रही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री रिचर्ड मार्ल्स। भारत भले ही वर्ल्डकप के फाइनल में हार गया, लेकिन फिर भी क्रिकेट फैंस ने अपनी टीम इंडिया का साथ नहीं छोड़ा। हाँ, वो बात अलग है कि दिल सभी के टूट गए, फैंस दुखी हैं, लेकिन अब भारत की हार पर राजनीतिक घमासान शुरू हो गया है। बहस के सेंटर में है नरेंद्र मोदी, जो फाइनल मैच के मेहमान रहे। हार के बाद बीजेपी विरोधी दलों ने पीएम मोदी को ट्रोल करना शुरू कर दिया और भारत की हार के कुछ देर बाद ही एक्स यानी Twitter पर पनौती ट्रेंड करने लगा। बीजेपी समर्थक भी जवाब में प्रियंका गांधी का भाषण ढूंढ लाए, जिसमें उन्होंने विश्व कप क्रिकेट फाइनल को इंदिरा गांधी के बर्थडे से जोड़कर जीत की भविष्यवाणी की थी। आप भी देखिए यह वीडियो।
मुझे याद है 1983 में जब इंडिया जीता था, उस समय इंदिरा जी थी और इतनी खुश थी, पूरी टीम को अपने घर बुलाया चाय के लिए। आज उनका जन्मदिन है, पक्का आज हम फिर से जीतेंगे।
आपको बता दें, मोदी के खिलाफ बयानबाजी बिहार से शुरू हुई, जहां आरजेडी के नेता सुरेंद्र राम ने हार के लिए नरेंद्र मोदी को जिम्मेदार बताते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शहर और उनका पैर अशुभ है। पीएम मोदी के जाते ही विश्व विजेता बनने वाले खिलाड़ी हार गए। बिहार के मंत्री के बाद एंट्री हुई शिवसेना के नेता Sanjay Raut की, जिन्होंने फाइनल के लिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम को चुने जाने पर सवाल उठाया। साथ ही दावा किया कि अगर फाइनल मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम या कोलकाता के ईडन गार्डन में होता तो भारत क्रिकेट का विश्व विजेता बन सकता था। खैर, आपको क्या लगता है कि पीएम मोदी के आने से ही इंडिया मैच हार गई? कमेंट्स में जरूर बताएं और देखते रहें Janhit Times.